उत्तरप्रदेश में योगी सरकार के आज सौ दिन पूरे हो गए हैं इस मौके पर खुद मुख्य मंत्री आदितिनात योगी ने सरकार के कामकाज का रिपोर्ट कार्ट पेश किया उन्होंने सौ दिन विश्वास के नाम की बुकलिट चारी की जिसमें सरकार की उपलब्धियों और भविश्य में उठाये जाने वाले कद्मों के बारे में बताया गया सीम योगी ने कहा कि दीन दयाल उपाध है कि अंतियोद्धे के सपने को साकार करना सरकार की प्रात्मिक्ता है उन्होंने सरकार की उपलब्धियों को गिनाते हुए कहा कि जेवर में एरपोर्ट बनाने को सैधानतिक मनजूरी दी गई इस साल के अन तक 30 दिलों को खुले में शौट से मुक्त किया जाएगा स्कूली बच्चों को कई सुविधाय मुहया कराई जा रही है इसके साथ इसीम योगी ने कहा कि उनकी सरकार गिना किसी भेदभाव के सभी वर्कों की भलाई के लिए काम कर रही है उन्होंने पिछली सपासरकार पर इशारो इशारो में निशाना साथते हुए कहा कि राज्यव अन्शवादी राजनीती की चपेट में था अब उसको इससे निजात मिली है उन्होंने किसानों की कर्ज माफी का विशेश रूप से जिक्र करते हुए कहा कि पहली कैबिनेट मीटिंग में ही लगू और सिमांत किसानों की पिछले साल मार्च तक की कर्ज माफी करने का फैसला लिया गया है इससे करीब 86 लाग किसान लाभानवित हुए है योगी ने कहा कि किसानों की सुरक्षा के लिए पांच गुना अधिक गेहुं खरीतने का फैसला लिया गया है साथी गन्ना किसानों के 22,000 करोड के लोन माफ किये गए है इससे साथी सियम योगी ने कहा कि प्रदेश की सभी गाओं में 24 खंटे बिजली की सप्लाई के लिए केंडर से आगरहे किया गया है वी आईपी संस्कृति पर लगाम लगाई गई है आपात सेवाओं को छोड़ कर लालबत्ती की संस्कृति का पूरी तरह से खात्मा कर दिया गया है मैलाओं के सुरक्षा भी सरकार की प्रात्मित्ताओं में शुमार है इस दिश्रा में एंटी रूमियो दल का गठन किया गया है साथ ही उन्होंने कहा कि प्रदेश को माफिया राज से पूरी तरह से मुप्ति दिलाएंगी यहां तो सीम योगी ने सौ दिन पूरे होने पर सरकार के काम काज की उपलब दिया गिना दी लेकिन 100 दिन बाद भी शायद CM योगी यूपी की हकीकत को नहीं देख पा रहे हैं यूपी में योगी सरकार जिन वादों के साथ सत्ता में आई थी वो अभी तक पूरे नहीं हुए है ना गाओं को बिजली मिली ना सडकों की हालत सुधरी और तो और कानून राज की बजाए गुंडा राज बढ़ता दिख रहा है देखे रहे डीवी लाइव